असलाव में दोस्तों मेरा नाम है फ्रूक है अधर आप देखे हैं पाक यूथ लनिक्स हो तो आपको वीडियो के थन्म पता चालेगे होगा के कौन सा टॉपिक डिसक्रिप्शन होने जा रहा है वीडियो में इंशाला आपको सारा कंसेप्ट मिल जाएगा और वीडियो के एं करें तके जैसी में को इन्हीं दिदेक boyfriend-boy उसका चाल को शिर ऐब लगए आपको नॉटिफिकेशन मिल जाए और अगर रही हैं यह कार पिर तो यह हमारा लाग्टे नमर टू है, हीट एंड थर्मा डैनेमिक्स का, तो आज हम डिसकस करने जा रहे हैं, हीट क्या होती है और तेंपरेचर क्या होता है, और इन दोनों के द्रम्यान हम डिफरेंस भी देखेंगे, तो सबसे पहले हम बात का लेते हैं हीट की, अब कोई भी फ्लेम आके शोले के उपर, जब आप कोई चीज रखते हैं, तो आप गोर करते हैं, कि वो गडम हो जाती है, उसको हम क्या कहते हैं, हीट कहते हैं, और वो कहाँ से, फ्लेम से वो कनवर्ट होती है कि इसके उपर, उस बाड़ी के उपर, और उस body से वो आगे convert भी हो सकती है अब हम बात करते हैं temperature की What is temperature? Temperature क्या है? It is the degree of hotness or coldness of a body ये temperature हमें बताता है कि आया एक चीज गरम है ये ठंडी इसके लिए हम क्या करते हैं? हम comparison करते हैं ठीक है? तो अगर एक चीज का temperature ज्यादा है और एक चीज का temperature काम है तो अगर हम उनको compare करेंगे तो जिसका temperature ज्यादा होगा इसका मतलब है वो ज्यादा गरम होगी और जिसका temperature काम होगा उसका मतलब ही होगा कि उसकी heat भी काम होगी अच्छा मैने मिसाल दी थी कि अगर हम एक metal spoon को flame के उपर रखते हैं तो flame से heat convert होगी कि इसके उपर वो body के उपर spoon के उपर और spoon गरम हो जाएगा अब इस edge का जहां पे हमने flame रखा था वो वहां का temperature ज्यादा हो गया ज्यादा होगा इसका मतलब वहां पे heat किया ज्यादा है अब वह heat जो हमने हाथ में पकड़ा होगा वह वाली edge उस तरफ वह travel करेगी transfer होगी तो उस side का temperature काम होगा तो यह universal rule है कि हमेशा कोई भी चीज flow होता है flow हमेशा high state से low state में होता है ठीक है तो अब इन दोनों में जा difference हम देखते हैं heat किया है it is a form of energy यह एक energy की किसम है और temperature किया यह thermal condition है किसी भी जिसम की जो के हमें बताती है कि आया जिसम गड़ा में यह थंड़ा है it flows from one body to another और heat किया है एक जिसम से दूसरे जिसम में मुंत्गेल होती है जबके यह क्या है temperature it is a quantity which indicates whether or not यह हमें बताती है कि आया heat travel यह transfer हुई है यह नहीं और अगर हुई है and in which direction heat will flow अगर transfer हुई है तो हमें बताएगा कि heat किस तरफ move की है यह transfer हुई है यह flow हुई है तो उसकी मिसाल दी थी कि अगर फर्स करें यह body है कोई metal का हमारे पास spoon है उसको हमने यहां से गरम किया यहां से transfer हुई heat यहां तक तो हमें direction का भी पता चालिया next जो heat होती है it is the total amount of internal energy heat क्या है किसी भी जिसम की जितनी भी internal energy होगी वो heat की circle में होगी और it is the temperature की तरफ आते है it is the it is proportional to the kinetic energy of the molecules temperature की इसके उपर depend करता है body की kinetic energy पर यानि कोई उसके molecules की motion के उपर depend करता next आ जाता है heat in the transmission of heat total heat remains the same अब इसमें हमारे पास conservation का लाहत है के जब भी इसमें heat होगी ना energy क्योंके energy की किसम है तो इसमें love conservation of energy होगी जितनी heat इसकी यहां पे होगी उतनी ही heat travel होगी यहां तक ठीक है after और before process हमारी heat total होगी और इसमें क्या होता है in the transmission of heat temperature does not remain the same temperature change हो जाता है heat change नहीं होती temperature जाहर है heat नहीं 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 बताया कि जिस साहर के उपर हमने flame रखा था वह गरम है उसका temperature ज्यादा है वह कम temperature की तरफ फ्लो करेगी heat यह क्या है एक cause है वज़ा ठीक है और temperature क्या है उसका effect है इसका ऐसा unit क्या है Joule और temperature का ऐसा unit क्या है Kelvin तो यह छोटा सा introduction था heat का और temperature का और इनकी हमने difference में नहीं देख लिया तो उमीद कर तक को समझ लागी होगी तो मिलते है नेक्स लेक्चर में तर तक के लिए लाफेस